तो हेलो गाइस वर्कम तो मैं चैनल धेरदुन डाइडी ज आज हम आए साक्षी काठी रोल एंड फास्ट फूर्ट सेंटर में तो देख सकते हैं यह है गोरगपूर चौक डिफेंस कॉलनी से सिधा आके गोरगपूर चौक आता है उसके स्थेक सामने ही साक्षी काठी रोल सेंटर है यहां पर बर्गर वेज बर्गर नॉन वेज बर्गर नॉन वेज काठी रोल वेज काठी रोल सब कुछ अविलेबल है और अभी देख सकते हैं आप यहां पर चिकन काठी रोल बन रहा है तो यह है भाईया और यहां अभी चिकन काठी रोल प्रि काठी रोल बनने के लिए सबसे पहले मैदे के पराठी बनते हैं देन उसके अंदर स्टफिंग होती है देख सकते हैं अभी हम चिकन काठी रोल बन रहे हैं तो यह चिकन की स्टफिंग हो रही है पराठी के उपर पराठी के अंदर तो अगर आप वैज रोल खाएंगे तो वै मियोनीज प्याज और सॉस डालेंगे तो अभी यहां पर सॉस डल रहा है काथी रोल के उपर तेन अब ग्रीन चिली सॉस डलेगा और लास्ट में डलेगी मियोनीज अब देख सकते हैं कितना जूसी लग रहा है यह काथी रोल से यह स्वी पहुती टेस्टी हो गाई अब हम बना रहे हैं एक काथी रोल देख सकते आप सबसे पहले नोने मैदे का पराठा बनाया है यह एक डालेंगे और तब जाके हमारा एक काथी रोल प्रिपेर होएगा देख सकते आप तो आप बेख सकते हैं आप फूट चुका है और मैदे के पराठे के उपर यह ने एक फूट कर उसको चारो तरफ से उसमें ठला दिया है ज़िख सकते हैं त्यान से इससे आप घर में भी प्रिपेर कर सकते गा इस काथी रोल को बहुत ही एज़ी है और बहुत ही टेस्टी हम बने गठे गाद ही एकट में पहकते हैं तरफ कि अरा तो ग्राइज अब एक काथी रोल के अंदर स्टफिंग करेंगे, तो सबसे पहले प्याज डाला है इसमें भाईयाने, इसके बाद अब मसाले डालेंगे, चाथ मसाला, दें सॉस डालेंगे, क्रीम चिली सॉस, रेट सॉस, दें इसके बाद मियानेज डालेंगे, और हमारा एक काथी रोल भी प्रिपेर हो चुका है, वैक सबसे में प्रिपकर हो चुका है, देख सकते हैके कि अदर तेस्थी लगजें अब आप और यह कितना जूसी और टेस्टी लग रहा है देख सकते हैं आप आपको मेरा यह फूड व्लॉग पसंद आया हो अपसे मेरे चैनल में फूड व्लॉग भी आएंगे गाइस आपको यह वीडियो पसंद आ रही हो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक करना ना भूले तब तक ले बाई गाइस और बने रहे हैं मेरे साथ दहरतुन डाइरीज दे